So hey guys, welcome back to the channel guys, and you watching Deeps Creation and I am Deepanshu Deep. So let's start this vlog. तो आज का ब्लॉग कुछ ऐसे होने वाला है कि मैं आपको समझाने वाला हूँ कि किस तरह से एक ENGINE oil हमारी scooty के लिए वर्क करता है या फिर किसी भी इंजन के लिए वो वर्क करता है, जैसे कि car, scooty, bike में वो किस तरह से सर्कुलेशन हो रहा है, उसका क्या अंदर मतलब इंजन के अंदर हो क्या रहा है यार, हमें तो पता ही नहीं है क्योंकि हमने तो कभी इस चीज़ का ध्यान ही नहीं दिया। हम तो सिर्फ जाते हैं यार Sevice करते हैं scooty की, bike ये पकड़ चाबी और इसमें मेरे को टाइम बता दे कितनी देर में मैं आऊँ। तो यही हमारा प्रोसेस होता है, चाहे हम सर्विस सेंटर जा रहे हो या हम बाहर जा रहे हो। तो कभी कभी हमें ज़्यादा जल्दी होती है तो हम खड़े होकर के वहाँ पे देख भी लेते हैं, तो हमें कुछ चीज़ें पता होती है कि इस तरह से सर्विस हो रही है, बट हमें प्रॉपर नहीं पता ना कि ENGINE oil क्या वर्क कर रहा है एक scooty में। तो वही सब मैं आपको क्लियर करने के लिए आज ये वीडियो बना रहा हूँ। So let's start this vlog. So guys, अब मैं बताने वाला हूँ कि आपको कि एक ENGINE oil किस तरह से एक scooty या मतलब कि जो भी इंजन होता है उसमें किस तरह से वो वर्क कर रहा है। तो ENGINE oil जो होता है ना, वो scooty के इंजन के अंदर सर्कुलेशन करता है और उस सर्कुलेशन से ये होता है कि हमारी scooty के अंदर जो भी रस्टिंग होती है या फिर जो भी कार्बन होता है ना, तो उसको वो सर्कुलेट करके अपने साथ घुमाता रहता है, सर्कुलेशन करता रहता है। इसकी वजह से हमारी scooty के अंदर रस्टिंग नहीं होती। अगर वो रस्टिंग होगी तो उसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम है फेस करनी हो सकती है। तो इस वजह से हम scooty की सर्विस कराते हैं या फिर अपनी car की या bike की सर्विस कराते हैं, उसके अंदर यही सब चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से वो सर्कुलेशन की वजह से ENGINE oil important होता है। सो, मैं आपको बता दूं, जैसे हमारी बॉडी के अंदर ब्लड important है, वो सर्कुलेट कर रहा है पूरा का पूरा हमारी बॉडी के अंदर, तो इसी तरीके से एक इंजन के अंदर ENGINE oil important है, वो भी सर्कुलेशन कर रहा है। वो आ, हमारा ब्लड जो होता है वो ब्लड देख रहा होता है कि अंदर कोई जर्म्स या फिर मतलब कि किसी तरीके के बैक्टीरियाज वगैरह तो नहीं है, और उनको वो डिस्ट्रॉय कर देता है। तो ENGINE oil इसी तरीके से हमारे मतलब इंजन के अंदर घूमता रहता है और रस्टिंग के पार्टिकल्स को अपने साथ लेकर के घूमता रहता है, जिसकी वजह से रस्टिंग एक जगह ठहरती नहीं है कहीं, मतलब कि किसी इंजन के किसी पार्ट पे जब रस्टिंग नहीं होती है। तो इसी फिर हम जब सर्विसिंग कराते हैं तो वो सारा ENGINE oil बाहर आ जाता है और उसमें जितनी भी रस्टिंग होती है वो सब बाहर आ जाती है। सो ये होता है कि जैसे हम कभी ज़्यादा scooty चला ली, हमें मतलब ध्यान नहीं दिया कि इतना इंटरवल था इसका टाइम का, और मतलब मोस्टली लोग दो हज़ार से पंद्रह सौ वो सॉरी दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में सर्विस अपनी कराते हैं, scooty हो bike हो या मोस्टली इसी टाइम के बीच में वो ENGINE oil के ऊपर होता है वो, क्योंकि बाइकों में ENGINE oil ज़्यादा डलता है कई बार और scooty में ENGINE oil कम डलता है, तो scooty का इंटरवल थोड़ा कम होता है bike और car के थ्रू। तो सो इसीलिए हमारी scooty में ENGINE oil important होता है। सो, अब मैं आप चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर कि मैं बताता हूँ कौन सी ENGINE oil आपकी scooty के लिए बेस्ट है और आपकी रनिंग के ऊपर डिपेंड करता है, सब कुछ आपकी रनिंग के ऊपर डिपेंड करता है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर।
सो गाइस, अब हम आगे अपने नेक्स्ट स्टेप की और नेक्स्ट स्टेप में मैं आपको बताता हूँ कि ENGINE oil किस तरह से हमारी scooty में, मतलब कौन सा ENGINE oil बेस्ट है यूज़ करने के लिए आपको। तो जैसे कि मोस्टली लोग सोचते हैं कि CASTOL की ब्रांडिंग से ही समझते हैं कि CASTOL का ENGINE oil बेस्ट है यार, ENGINE oil ये वाला डाल दूंगा फिर तो मेरे को कोई दिक्कत ही नहीं आनी। और कुछ लोगों का बजट कमी होती है तो वो MOBIL भी यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि वो CASTOL purchase नहीं कर सकते, इतना अपने व्हीकल के ऊपर नहीं स्पेंड कर सकते वैसे, तो वो MOBIL भी यूज़ कर लेते हैं कई बार। और उनको मतलब कि कई बार ऐसा होता है कि हमें बहुत important होता है यार scooty की या फिर अपनी व्हीकल की Sevice करानी करानी है, तो उस टाइम लोग MOBIL को चूज़ कर लेते हैं कि MOBIL यूज़ MOBIL से Sevice करा लेते हैं, जल्दी से ऑयल चेंज करा लेंगे। बट ये सब चीज़ें इस चीज़ के ऊपर डिपेंड नहीं करती है, ये ब्रांडिंग के ऊपर मत जाओ। मैं बताता हूँ कि हमारे scooty के लिए क्या important है देखना। सो, जैसे कि आप इसके ऊपर देख रहे होंगे टेन डब्ल्यू थर्टी। अब इस टेन डब्ल्यू थर्टी का मतलब ये है कि टेन डब्ल्यू जितना ठंड के अंदर इंजन ठंडा हो जाएगा और ENGINE oil काफ़ी हार्ड हो जाता है, तो हमें scooty को वार्म करना होता है। तो ये कितने टेन का मतलब होता है कि कितने कम तक वो ठंड को ठंडा रख सकता है और ENGINE oil ख़राब नहीं होगा या फिर मतलब किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं होगी। कई बार सुबह ऐसा होता है कि scooty स्टार्ट नहीं होती ठंड के अंदर, तो वो इस पर भी डिपेंड करता है। कई बार हमें दो तीन बार स्टार्ट करनी पड़ जाती है, तो वो सब इस पर डिपेंड करता है। जैसे हम सेमी सिंथेटिक लेंगे तो उसमें इंटरवल काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, फाइव डब्ल्यू टू फोर्टी, और अगर हम फुली सिंथेटिक लेंगे तो उसके अंदर हो जाएगा जीरो डब्ल्यू टू फिफ्टी। तो अब ये सब इस पर डिपेंड करता है। तो ये दोनों ENGINE oil बिल्कुल सेम है, आप इस पर भी देख सकते हो टेन डब्ल्यू थर्टी लिखा है। सो इस पर ये सब चीज़ें डिपेंड नहीं करती है कि। और अब मैं आपको बता दूं कि आप आप सोच रहे होंगे कि यार CASTOL का डलवा लूँगा फिर तो यार जितनी मर्जी चला लो, दो हज़ार चलाऊँ पच्चीस सौ चलाऊँ, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा scooty पे। और MOBIL डलवाऊंगा तो यार जल्दी चेंज कराना पड़ेगा, हज़ार बारह सौ किलोमीटर पंद्रह सौ किलोमीटर पे मेरे को चेंज कराना है। बट ऐसा नहीं होता है, आ, ये सब कुछ डिपेंड करता है कि आपकी रनिंग कितनी है। अगर आप डेली रन अपनी scooty को करा रहे हो कि जैसे कि मैं आपको आइडिया देता हूँ कि आपकी रनिंग काफ़ी ज़्यादा है, आपको पूरे दिन scooty का काम है या फिर bike का काम है अपनी, तो जैसे कि डिलीवरी बॉयज़ हो गए या फिर किसी भी तरीके की bike से यूज़, मतलब आप समझ सकते हो कि किसी भी तरीके का bike से पूरे दिन आपका यूज़ है, तो उसमें हमारी रनिंग काफ़ी ज़्यादा चली जाती है। तो उसमें ये हमें वर्क नहीं करेगा। अगर ENGINE oil ये हमारे इंजन को गर्म होने पे सीज कर सकता है, तो हम अच्छा ENGINE oil उसके लिए परचेज करें। तो अगली बार अगर आप ENGINE oil डलवाने जाएँ तो इस चीज़ का बड़े ध्यान रखें। और हो सकता है कई बार कि, और ऐसा होता है लॉन्ग रन में हम जा रहे हैं, कहीं हमारा राइड करने का मूड है कि हम scooty लेकर के निकल गए दो सौ तीन सौ किलोमीटर, तब हम अपनी scooty में इससे अच्छा ENGINE oil डलवाए। जैसे फुली सिंथेटिक, सेमी सिंथेटिक तो उन लोगों के लिए हो गया जैसे कि जिनका रनिंग ज़्यादा है, जैसे मैंने बताया डिलीवरी बॉयज़, इन सब के लिए सेमी सिंथेटिक ठीक है। और अगर आपकी सिर्फ सिटी की रनिंग है तो आपके लिए ये ऑयल बेस्ट है, क्योंकि आपकी scooty ज़्यादा चलनी नहीं है, बीस kilometre to twenty five kilometre तो इसके बीच में आप ये ऑयल दोनों ही आपके लिए बेस्ट है। अब मैं आपको बताता हूँ कि बहुत से लोग सर्विस कराते हैं दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में, मतलब टू थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के बीच में सर्विसिंग के सही कराना लोग समझते हैं। बट जो मेरा इंटरवल है वो मैं कराता हूँ twelve hundred to fifteen hundred के बीच में, जिसकी वजह से मेरी scooty काफ़ी अच्छी तरीके से मतलब कि उसमें जो रस्टिंग होती है ना वो काफ़ी ज़्यादा नहीं होती। उसके अंदर कभी आप देखोगे कि आप दो हज़ार से पच्चीस सौ किलोमीटर चलाने के बाद अगर आप ENGINE OIL निकाल करके देखोगे ना तो उसके अंदर बिल्कुल भी कोई स्मूथनेस नहीं होगी, सब स्मूथनेस खत्म हो चुकी होगी, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा कार्बन आ जाएगा, वो बिल्कुल ब्लैक हो जाएगा। बट अगर आप ट्वेल्व हंड्रेड से फिफ्टीन हंड्रेड के बीच में कराते हो तो वो कार्बन उसके अंदर नहीं होगा, और इस कार्बन ज़्यादा होने की वजह से ना कई बार हमारे इंजन के अंदर वो कार्बन रह जाता है, तो उसकी वजह से भी काफ़ी प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ सकती है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। मैंने आपको समझा दिया है कि कौन सा ENGINE OIL आपके लिए कैसे बेस्ट है। सो, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि किस तरह से आपके लिए कौन सा ENGINE OIL बेस्ट है और किस मतलब कि कितनी आपकी रनिंग है उसके ऊपर सब कुछ डिपेंड करता है कि आपके कौन सा ENGINE OIL बेस्ट है। तो अब मैं आपको बताया था कि अगर आपकी रनिंग मतलब कि आपने गलत मतलब कि जो भी ENGINE OIL आपने ज़्यादा यूज़ कर लिया, जैसे मैं आपको बताया कि बारह सौ से पंद्रह सौ के बीच में मैं अपना ENGINE OIL चेंज करा लेता हूँ, बट आप अगर दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में अपना ENGINE OIL चेंज करवा रहे हैं और मतलब हमेशा आप इसी टाइम पे इंटरवल पे आप चेंज करा रहे हैं, तो आपके लिए एक प्रोडक्ट है लिक्विड मोली का ये ENGINE flusher. अगर आप अपनी scooty बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार चला चुके हैं तो एक बार आप ये ENGINE flusher यूज़ करें, जिसकी वजह से कि आप इसको इंजन में डाल दीजिए ENGINE OIL के साथ, और जब मतलब चेंज कराने से पहले डालना है आपको ये, और दस मिनट उसको ऑन करके छोड़ देना है, जिसकी वजह से ये पूरा सर्कुलेशन होता रहेगा अंदर और सारे पार्टिकल जो रह रह जाते हैं scooty के अंदर कि रस्टिंग के जितने भी पार्टिकल्स होंगे वो सब के सब इसके थ्रू बाहर आ जाएंगे। ये फ्लश कर देगा उनको, सब कुछ क्लियर हो जाएगा बिल्कुल। आपका इंजन, आपकी परफॉर्मेंस चेंज हो जाएगी काफ़ी ज़्यादा, आपको मतलब आपको ऐसा लगेगा कि इंजन के अंदर से काफ़ी कुछ निकल चुका है और काफ़ी स्मूथ हो जाएगा आपका इंजन। वाइब्रेशन वगैरह से भी शायद काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़े। मैंने इसको कभी यूज़ नहीं किया है, पर इस टाइम मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ। मैं इसका जो भी इफेक्ट होगा मैं आपको बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो इसके ऊपर आएगी कि इसको मैंने यूज़ किया, मैं सर्विसिंग के ऊपर नेक्स्ट वीडियो लाने वाला हूँ, तो उसको आप देखना और ये फ्लैशर आप यूज़ करें। सो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। सो गाइस, जैसे कि मैंने आपको सब कुछ बता दिया है कि आपके लिए कौन सा ENGINE OIL ठीक है और कि ENGINE OIL किस तरह से आपके लिए वर्क करता है, और आपको फ्लशर के बारे में बता दिया कि ENGINE OIL flusher क्यों important है या नहीं है। वैसे अगर आप मेरी तरह सर्विस कराते हो ट्वेल्व हंड्रेड से फिफ्टीन हंड्रेड के बीच में तो आपके लिए ENGINE flusher इतना ज़रूरी नहीं है, बट अगर आप टू थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के बीच में यूज़ करा रहे हो तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा important है। एक बार ज़रूर कराएं, बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार किलोमीटर के बीच में आप ज़रूर एक बार ENGINE flusher यूज़ करें।
सो, इसी के साथ ब्लॉग इसको एंड करते हैं वीडियो को। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है और आपको बताना मेरे को कि किस तरह की वीडियो आपको चाहिए। और अगर आपको कुछ पॉइंट्स ऐसे लगे कि यार ये चीज़ इसने ठीक नहीं बोली है या फिर ये चीज़ गलत है, तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ कि यार ये पॉइंट तो आपने गलत कह दिया। अगर वो गलत होगा तो हम एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि मैं इतना नॉलेजेबल बंदा नहीं हूँ कि मेरे को बहुत ज़्यादा नॉलेज है, मैंने कोई वर्क नहीं किया है इसके ऊपर कि यार मैंने तो सारा काम कर रखा है, इंजन खोल के रख रखा है, ऐसा कुछ नहीं है। बट मैंने अपना एक्सपीरियंस बताया कि मेरी scooty काफ़ी ज़्यादा अच्छी कंडीशन में चल रही है इस तरह से। तो मैं आपके साथ ये सब चीज़ें शेयर कर रहा हूँ, आप भी इस तरीके से यूज़ करेंगे तो शायद आपके साथ भी ऐसा ही हो, आपकी scooty भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चले। और मैं बस ये बता सकता हूँ आपको। सो let's start, देखते हैं इसका क्या रिस्पॉन्स रहता है, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। इसलिए आप मेरे चैनल सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें। बाय।